बिशेप्ट वालों को और साथ मं को सारी पुलेटिकल पार्टीयों को, यह देखे,ией क्या यह एक ट्रैप है, ट्रैप, देखे, मैं फक्ष बिपक्ष की बात नहीं करता हू हूँ बिपक्ष सोता रहेगा, यह ट्रैप बिपक्ष के लिए इससे बीजेपी का सबसे पहला तवरिज पैदा किसका होगा ये देखिये। सबसे पहला सबसे तौरिज फैदा होगा बीजेपी को क्या सबसेदा होगा crafts का ये भजी गणाप नीती है ये बीजेपी ने किया है तो वन नेशन वन इलेक्शन कितना कारगर हो सकता है लेकिन कारगर होने से पहले वो क्या मुम्किन हो भी सकता है इस पर चर्चा करेंगे इस वक्त आपको बता दें स्टूडियो से हमारे साथ हमारे दो महमान चुड़े हैं इसके अलबा स्टूडियो मे ही हमारे साथ राजनितिक विशेश अग्या है एक में शास साहब देखिए कुंदी भाई हमारे देश में हम काफी लंबे समय से एक बात करते आ रहे हैं कि इस देश में आवशकता है इलेक्ट्रोल रिपॉर्म्स की इस देश में आवशकता है पालियमेंटरी रिपॉर्म्स की इस देश में आवशकता है पॉलिस रिफॉर्म की इस देश में आवशकता है जुडिशल रिफॉर्म की इस देश में आवशकता है टेक्स रिफॉर्म की लेकिन करेगा कूल वो करेंगे नरेंदर मोदी और भारती जन्ता पारटी पिछली टर्म में हमने देश में टेक्स कि देखे होता क्या है कि देश में हमेशा अगर चुनाव चलते रहते हैं तो इसे विकाज कारे को बाधा पहुंसती है नंबर एक नंबर जो देश का जो राजस्वों खर्च होता है वह बहुत बड़ी मातरा होती है जिसको हम एक एक साथ और पूरे देश में चुनाव होते ह हैं या पिर यह कह सकते हैं कि हम S-400 मिसाइल को दो बार खरीच सकते हैं तो आप समझ सकते हैं कितने बड़ी राजशी लगती है बार बार चुनाव करने में और जो बार बार आचा सहीता लगती है उससे जो बड़े प्रजेक्ट होते हैं हमको नहीं बूलना चाहिए कि मुक जो केंदर की बड़ी योचलाने हैं जिसे रोड्स की हो या पोर्स की हो तो उसके कारण है 36 गार को भी प्रभाव पड़े ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है आपकी दलील कुछ हद तक समझ आती है जी गुरे शेख सहाब आपकी दलील कुछ हद तक समझ आती है आ आपने S-400 का जिक्र कर दिया, यानि कि आप ये कह सकते हैं, ये कहना चाहते हैं कि देश भर में अगर एक साथ चुनाव कराए जाते हैं तो 40-50 हजार करूर रुपे आप बचा सकते हैं, एकमिश्रा सहाब आपसे ये जाना चाहूंगा, महद 40-50 हजार करूर, हलाकि ये बहुत पैसों भी खाते हैं, मैं सिक्के के दोनों पहलू को देखते हैं, कोई आरोपने लगाए कि मैं बीजेपी या बीएसपी या किसी का प्रवक्ता हूँ, जो इन्हों ने बोला बीजेपी के मित्रने हमारे, वो है, मैं उसको मानता हूँ, वो सही है, लेकिन अगर पाई चार् रिफॉर्म कम हुआ है, इनकी अपनी पॉलेटिकल पार्टी का रिफॉर्म ज्यादा हुआ है, हार्ड कोर फैक्ट है, राम मंदिर पे कोई ऐसा मुद्दा नहीं आया, नहीं बना, इनका ओफिस एक हजार करोन का बनके तयार हो गया, वन नेसन, वन इलेक्शन, सबसे पहले मूल भूत सिध्धान्त ये है, खर्चा कितना भी हो जाए, यहां के जो सिध्धान्त है, जो कॉंसेप्ट है, वो जीवित रहना चाहिए, दूसरी चीज ये बोल रहे है, खर्चा पचाने के लिए, इलेक्शन कमिशन ने, बीजेपी ने जो रिबोर्ट सब्मिट की है, पा साथ में सारी पॉलेटिकेल पार्टियों को, मैं इनको चैलेंज करता हूँ, बीजेपी वालों को, और साथ में सारी पॉलेटिकेल पार्टियों को, मैं इनको ये बोलता हूँ, साब उन पैसों पे खर्चा, जो इलेक्शन कमिशन की पर्मिशन है, 30 लाग, 70 लाग, और आप खर्चा करोगे 30 करोड उतना उन पैसों से एम्स बनवाईए न एक एक नेता को जो उठा पास है जो जीट जाता है उसको जिंदगी पर पेंशन दी जाती है जरा वो पैसे बचा करके एम्स बनवाईए न जेट प्लस सिक्योर्टी सारे नेता लेके बैठते हैं गूमते रहते है जरा उस खर्चे पे जो फाल्टू का खर्चा आ रहा है एक आम आदमी कटिंग चाय पी लेता है दो रुपए पांच रुपए में दस रुपए एक चाय की कीमत है और इन मंत्रियों के पास इतना भी पैसा नहीं है कि संसद में वो जो है पैसा देकर के ले इनको फ्री मे प्री देते हो वले क्लास सेने स्ठार होटल का उससे पैसा बचांए ना जो मिडिया मैनेज करने में इतनाındहुज अप सारी पांट यहां खर्चा करिए न मैं यहां बैट के चिला रहे हो आप लोग सारे नेता लोग जो सत्ता बेश्रा साब उनको बोलो कि वीडिया पे इतना जाके चिलाते हो यह आगे आधी कि यह फैदे हैं जड़ा बिहार के बारे में भी उन बच्चों को दवाईयां तो पहुचा दो यह खर् पहुचा करने जी गुर्रेश सब्सक्राइब करने में अफिशियल रिपोर्ट है इलेक्षन कमिशन का बजड़ था पचास जार करोन रूप है साहब आपने तो पांच साल में देश को चोथी सबसे बड़ी इकोनामी बना दिया है उसमें से एक लाग करन रूपए भी खर्चा अगर हो जाता है न तो समुंदर में से जो है एक कप या एक बाल्टी पानी निकालने के भारत की इकोनामी को इससे फर्क नहीं पड़ेगा अगर चौथी इकोनामी आपने बना दिया है हर चीज में खर्चा करेंगे इतने हेलिकॉप्टर लगते हैं जरा हेलिकॉप पैदल जाके करिए ना वहां खर्चा बचाईए ना जी गुल्रेज जी लॉजिकल बोलिएगा सर इसी मुर्खता की बादे मत करिए पहली बाते हैं अब करिए बुद्धिमानी की बाते करिए मैं बताता हूँ करिए बुद्धिमानी की बाते करिए मैं बताता हूँ कितने हेलिकॉप्टर आपके दोड़ रहे थे वह खर्चा बताईए ना सर बुद्धिमानी की बाते करिए चले ठीक है ठीक है उनकी आवाद तोड़ी क्लियर नहीं आ रही दर्मीर जी बैठक में आपको पसंद नहीं है लो Кuldeer जी और मानिवर काशीराम साहब ने और बहिंठ कुमारी महैवदी जी ने जो दलितों के लिए जो है संघर्च किया ऐै यह बीजेपी के सासन में सबसे ज़्यादा जो है आडग है डलित परतालित हैं इस दैस में किसान आत्मत्या कर रहा है हर सेकिंड में गिसान से बठका करके बीजेपी क्या आत्रकंडा जाती है उसलिए बाद में लोटेंगे धर्मदीर साहब क्योंकि शायद बीजेपी की सरकारे आपके कारेकाल से कम रही है आपने क्या कुछ किया दलितों के लिए वो बात अलग मुद्दा है लेकिन मुद्दा आज का वन नेशन वन इलेक्शन ये भी क्या आरेसस का एजेंडा है जिसे आप बीजेपी फॉलो करना चाहती है क्योंकि जितने भी मुद्दे आपके पास हो आप उन्हें लागू करना चाहते हैं और इसमें सबसे बड़ी बाधा कोई है तो मुक्तलिफ वक्त पर जो इलेक्शन होते हैं उसमें कहीं न कहीं बाधा आती है आप जो अपनी वेव क्रियेट करते हैं उसके बाद आपको पता है कि पूरे रास में पूरे राज्य को छोड़ दिया जाए राज्य में भी वही प्रभाप पड़ेगा पूरे रास की लहर चलेगी और उसके बाद दो पार्टी सिस्टम बन कर र तहीं आप जिस तरी के से आपने मेरे सवाल का जवाब दीजीगा आपने ये बीजेपी पर सारा ये ठीकरा फोड़ दिया कि आपने इतना खर्चा किया वो किया फिर तो आप अपने ही जो अपनी जो आप बात रखना चाहते हैं उसको ही काउंटर कर रहे हैं वाके फिर तो परजानमंति नरेंदर मोधी कहते हैं क्योंकि ये टेक्नालोजी का जमाना है ये परचार पुरसार का जमाना है पैसा इसमें खर्च होगा और ना सिरे बीजेपी करती है वही मैं आपसे कहरों बीजेपी के अलावा पूरी पातिया करेंगी खर्चा तो आप क्या बार-बार ये खर्चा चाहेंगे आप नहीं चाहते हैं कि फिर उस बात को एड्रेस कर रहे हैं नरेंद्र बोदी के वन नेशन वर एलेक्शन हो जाए बनाने की शुरुआत भी जैपी ने की है ने अपनी बात को रखिए आओ मैं यह बोलना था देखिए मैं यह बोलना था भारत के चुनों को खर्चीला बनाने की ऑफिशियल वे में जो सुरुआत की है बीजेपी ने की है आज की डेज में एक वोट की जो कॉस्ट आती है ऑफिशियल नहीं जो इलेक्शन कमीशन में होता है डिफरेंट रिसर्च एज साथ लोगों ने वोट दिया आप दिखा लीजिए 2019 के इलेक्शन में अभी रिपोर्ट आई थी कि बीजेपी ने अकेले जो है पैतिस परसंट परसंट जो है अकेले खर्चे जो है बीजेपी ने किये 75,000 करोल रुपै सारे खर्चे हुए थे उसमें से 45% आप निकाल लीज इससे बीजेपी का सबसे पहला तोरित फैदा किसका होगा ये देखिए सबसे पहला सबसे तोरित फैदा होगा बीजेपी को क्या फैदा होगा मैं आपको बताता हूँ एक साथ जब इलेक्शन होगा तो एक ही मुद्दे में पूरे देश को एक लहर टाइप की चलेगी और उनके मुद्दे होते हैं वो जिंदा रहते हैं एक साथ अगर होगा तो एक साथ एक ही लहर में एक ही मुद्दे में इंडिविजुलिटी खतम हो जाएगी तो अनेक्ता में एक्ता जो हमारा कॉंसेट है वो एलेक्षन में भी तो जलकना चाहिए साब रही बात खर्चे की कर मैं 50 पॉइंट गिना दूंगा यह सारे पक्ष भी पक्ष के नेता कितना फिजूल खर्ची यह लोग करते हैं दस रुपए की चाय भी जो नेता जो है फ्री में पीता हो फाइल स्टार होटल की कैटेगरी का और दस रुपए की दबाई के लिए बच्चे मर रहे हैं यह पी पूरी तरीके से आपका जो एजेंडा है अब फॉलो करना चाहती है पहला भी सवाल मेरा यह था कि अब महस्टू पार्टी सिस्टम बनके रह जो है छोटी मचलियों को बड़ी मचली खा जो है कुछ इस तरीके का एजेंडा आप सामने आएगा क्या जी अशोग जी अरसस का एक एक भी संसेवी बिहार में नहीं पहुचा मरीजों के पार एक भी डॉक्टर इनकी संगठन का नहीं पहुचा यह भी पूछ लीजिएगा चली अशोग सिना से हमारी बाक्चीत नहीं हो पारी कोशिश करेंगे उनसे भी संपर्क सादे लेकिन उससे पहले हमारे साथ सम्विधान विश्येशग या आरल केंजी भी जोड़ गए हैं बहुत-बहुत स्वागत है आपका और इसके अलावा आपको बता दें हमादमी प चेशग या आरल केंज सहब आप से आज थोड़ी चर्चा गुतुको करना बहुत जरूरी है क्योंकि वन नेशन वन इलेक्शन ये एक प्रभावी मुद्दा हो सकता है इस पर चर्चा करने की जरूरत है भारज जैसा देश जो की विकास शील देश है जिसको पैसों की सक्त ढूरत है उसने आगे डेफलिमंट करनी है उस देश में करोणों की अबादी अगर पूरा साल इलेक्शन में जुटी रहेगी पूरा जो स्टाफ है पूरा जितना भी नितरत्व है वो सारा अगर इलेक्शन में जुटा रहेगा तो फिर सिला क्या होगा हम जो रफ़तार प प्रिक्रिया हमें दी है और जब तक हम सविधान के अंदर संसोधर नहीं करेंगे यह जो बाती चलाई हैं यह लोगों को मुद्दे से भठकाने के लिए है यह सरकार डॉलप्मेंट का नारा तो देती है सविधान का भी द्वाई पीड़ती है लेकिन सविधान को मानती नहीं सविधान को जो मानती नहीं है तो कैसे वन नेशन वन इलेक्शन की बात करते हैं पहले आप अपने घर को सुधारों RSS की डूल में मिर्सिप को खतब करिएगा 79 में भी यह बात उठी थी और जब यह लोगों ने कहा आप या तो जंसंग में रहेंगे या बीजे आरे से रह और आए डालेफमेंट पॉल डालेफमेंट का नारा देकर लोगों को भठका रहे हैं क्योंकि इनकी ग्वर्नांस में फैलियर है इस वक्त मोदी जी ने नारा तो दे दिया बनेशन वन अरे कल आप यह कह एंगे बनेशन वन पार्टी वन एलेक्शन और आभी लेक्शन और पूरी में च्योटी के साथ आई यह बाते जो हैं बहुत से पहले से शुरू कर दी गई थी अभी कोई सियासी खेल तो खेलना नहीं है सरकार अभी ताजी ताजी बनी है पूरे पाथ साल उसके पड़े है और उसे इंप्लिमेंट करनी है वो बाते जो देश को सशक्स बना सके ऐसा जो दिखता है राजनास सिंग सहब का भी यह कहना है और फिर इसमें आपको खामी नजर के आती है यह बताईए टेकनिकल पॉइंट्स बताईए कि अगर इस तरीके से लागू होता है तो देश को नुकसान क्या पहुंच सकता है देश को नुकसान यह हो रहा है कि आप पैसा इखटा करो लोगों का ध्यान बटकाओ और लोगों को कहो कि बस एक पार्टी और वर्न में शो चलने दो तो ठीक है यह बता रहा हूं ना क्या नुकसान होगा मैं यह पूछना चाहता हूं सवाल आपसे की लोगों का ध्यान बटकाओ और वैसे जो पूरा पांसाल लोगों का ध्यान बटका रहता है उस पे भी जरा आप बात कीज़ें मैं बता रहा हूं देखे है क्या ध्यान विकर्षण की एक स्टेड़ी होती है बीजेपी अब जीत गई अगले पांसाल के बाद या 2022 में भी तो जीतना है ना अब भाई पीछे जो इन्होंने बोला था राम मंदिर ये मुद्दा वो मुद्दा वन नेसन वन टैक्स हां और उसके बाद नोट बंदी से आतंकवाद की कमल टूट गई वो सब मुद्दे पूरे हो गए उनके अपने डिक्संडरी में मिशन कंप्लीटेड मिशन एकम्प्लेज्ट बीजेपी के अपने डिक्संडरी में देश में क्या है वो डिफेरेंट लिजे सुन लिजे लेट मी अ आपने किये हैं अगर इन सब चीजों से खर्चे बसते हैं इतना बड़ा मित देखे ये मैं तो हैरान होता हूं विपक्षी दल क्यों नहीं बोलते हैं क्यों नहीं समझ बाते हैं सबसे बड़ी है कि भारत की भीजिता में एकता को मेंटें लखना हर राज्य की अपनी चलिए ठीक है मिश्या साब आपको ये लगता है कि एक साथ एलेक्षन हुए तो रास्य मुद्धे प्रभावी हो जाएंगे गुल्रेज साब रखी अपनी बात को मिश्या साब वक्दीजी देखिए देखिए एक बात यह है कि सबसे पहरे तो हमें सकायात भाव से कम से कम विचार विमज़ तो करें और आज जो प्रधानमंत्री महोदय ने सबीद अलों को बुला एक विचार के लिए बुलाया है अभी कोई विल नहीं रखा लेकिन ये लोग विचार तक नहीं करना चाहतें क्योंकि सब्सक्राइब कोई विश्वास नहीं है विचार करना है तो मीडिया में बोल के विचार नहीं करते हैं आप रखिये बात खुलके अपनी विचार चुनाओं और उन्चारों चुनाओं ये था कि एक साथ सभी प्रांसों के चुनाओं भी हुए वो केंदर सरकार के भी चुनाओं हुए तो क्या उसको बदेश की अखंड़ता पे कोई समझ है आ रही थी बिलकुल भी नहीं आई थी ये कब से शुरू हुआ अलग अलग प्रांटों में अलग अलग चुनाओं इसके दो कारण तो यह था कि जब कॉंग्रेस के सरकार ने जैसे जैसे विपक्ष उभरते उभाने लगा और इस्टेट गवर्मेंट को उन्होंने हलाना शुरू किया और उनको डिस्टेबलाइस करके गिराना शुरू किया वहां से यह अलग अलग समय में अलग अलग चुनाओं वे वो दूसरा एक कारण था जब अलग अलग नए प्रांट बने एक प्रांट से कट कर तो यह हुआ अब इसके लिए हमें एक मेकानिजम तैयार करें यदि सब लोग मिलकर तो उससे कितने लाब होगे देश को आप समझेए आप यह हमारे मिश्चा जी से और हमारे जो समवेदाने एस्पर्ट हैं उनसे यह पूछिए एक बोड़ना पूछताओं में डेडिकेटेट ट्रेट काम चल रहा है उसमें आचास वहीता जो अलग अलग प्रांपों में लगी उसमें इस पॉइंट पर आप ठीक है इस पॉइंट पर हम लखनाओं का भी तरसाल रुक करेंगे लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब देखेंगे जवाब क्या है अभी अभी इसी चुनाओं में दो हगा कुनिक चुनाओं की बाता रहा हूं आप औरी साथे चुनाओं की विद्धान सभा को देखें वहाँ पर बीजु जन्ता डल जीती है और वही पर अंदर प्रदेश में जगन मोहनरेटी जिते हैं जबकि यदि वही पर लोग सबाती सीटों को देखें तो मिश्रिस परड़ाम आए तो इसका मतलब ये हैं कि देश की जो डिमोक्रिसी जी बिल्कु धरमीर साब आप बताएए कि यूनिवरसल टेक्स सिस्टम जो होना था उसके लिए भी अच्छा कासा वक्स लग और लंबा अर्चा गुजर गया दशक बीट गया लेकिन यूनिवरसल टेक्स सिस्टम लागू हुआ ना देश में और देश में लागू हुआ उसमें कोई बड़ा वेपारी था कोई छोटा वेपारी था किसी कोई और समस्या थी लेकिन अब सब कुछ कॉंसालिडेट होते दिफरेंट है वो बिल्कुल डिफरेंट है ये बताइए आप देखिए खुलदीब जी बीजेपी की कतनी और करनी में क्या फर्क है कि जो बीजेपी कहती हैं लेके आते हैं क्या 2019 के चुनाव में इन्हों ने घोशना पत्र में ये वादा किया था कि हम एक राष्ट और एक च ज़नाव में उसलमुदे को नहीं रखा आपने चुनाव में ये बताएँए जंता को गुम्राख़ करना चाहते हैं ये देश में एवियम की धांदली से चुनाब जीते हैं और उस धांदली को छुपाने के लिए जंता का ध्यान बटकाने के लिए इन्हों ने एक नया सुगूफा छोड़ दिया है मोदी जी क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे यह दो करोड़ पेस करते हैं वहां 30 बच्चे मर जाते हैं आपके पास में एक 30 पुट ऊची नहीं होती है आक्सीजन से उत्तर प्रदेश में बच्चे मर जाते हैं 130 बच्चे बिहार में मर गए पूरे देश के डॉक्टरों ने जो है इनके इशारे पर बंगाल की सरकार को खतम करने के लिए हर्ताल कर दी लेकिन कोई भी आरेसस का बीजेपी का एक भी जिम्मेदार रिखती वहां नहीं गिया ब्यार के अंदर लोगों का अभी तक कैम्प नहीं लगा इतने डॉक्टर इनके है आरेसस के लोगों को तो एक डब कैम्प लगा देना चाहिए अभी तक आरेसस के आदमी ने बोला नहीं वहां गए नहीं यह एसे सुन से वह कंकर यह लोग की छोटे-छोटे बच्चे मर रहे हैं इसको देश की जनता को गुम्रा कर रहे हैं और देश की मलाई को खान रहे हैं चलिए ठीक है बहुत से सवाल अपने दाग दिया अशोक सिना लगना उसे हमारे साथ जुड़े है आरेसस से अशोक सिना अब आप से सवाल बनता है आपको आवाज आ रही है पहले तो यह कंफर्म कीजिए जी अशोक सिना जी सवाल अब आप आपके मुद्दे धरमवीर सिंग ने कुछ गलत नहीं का आपके मुद्दे तो कुछ और मुक्तलिफ हुआ करते थे आप रामंदिर बनवाना चाहते थे धारा 370 आपके एजेंडे में था बहुत से दूसरे मंद जो मुद्दे है अब नया शीगूफा छेड़ दिया गया है ताकि आपके पार्टी दो पार्टी सिस्टम बन कर रहे जाए और आपकी पार्टी है या दूसी एकास पार्टी जो बज्जा है बागी सभी चोटी पार्टीयां मधिया में ढोकर रहे जो है क्या आपका एजंड़ा लागू करन है राष्टी विशय आते हैं तो निश्चीत रुपसे उसे भाग लेता है जैसे चुनाओ है तो चुनाओ राष्टी विशया है राष्टी हिस्ट की वाद है इसने भाग लेता है पार्टी हमारी अपनी है और सब के साथ हम हैं पर तो सबसे अधिक भार्टी जलता पार्टी लाइग मांट पार्टी हमारी कही जाती है क्योंकि हमारे हीतियों को सबसे अधिक उसको इंप्लेमेंट करने में भार्टी जलता पार्टी आगे रहती है रामंदिर का विशय भार्टी जलता पार्टी ने लिया है बाकि किसी तरने नहीं लिया है इसलिए हम भार्टी जलता पार्टी के साथ अधिक सांगूती रखते है पर तो सभी दल हमारे है, नमबर दो जो आज का मूल बुद्दा है, मूल विशे है कि एक चुनाव एक देश, तो इस पर स्पस्थ हमारी राय है कि यहाँ प्रक्रिया देश हित्की है, नमबर एक इसमें संसद या MP का रोल उतना नहीं है, जतना जंता का रोल है, जंता को ओड देना है, जंता के पैसे से ओटिंग होनी है, तो पहले बात की जंता इसमें संविधान के प्रस्ताना शिरो, we the people of India, हम भारत के लोग, तो हम भारत के लोगों को यह ट्या करना है, कि हम यह चुनाव जो संविधान की मूल बंशा है, कि वो एक चाथो जिससे की पैसे की बच बार पैसे की समस्चा का आप रोना ना रोए देस का, बार बार देस की जंता को गुम्रा ना करा पैसे को लेकर करें, यह बीजे प्यारा रहा लगों कितना पैसा बचा लेंगे, जो देस को रोने की फिडिया बना देगी, बताएए, और इस समस्चा इस देस में नहीं है, क कि आपके पास विचार नहीं है आपके पास तर्क नहीं है इसलिए आप आपकी बात ना माने तो हम विचार ही हो गए हम आतंक वादी पैनलिस्ट हो गए पर भारत की विचार ही है तो बाता है और वहांगे पता है रही है और बहसे प्लस कर दो गया आप वह जनता है और शूर्ब मुझार मत रखिए तो उसका कुछ अजा मिशाची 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 इस सवाख अशोग सिना साथ जियां से सुनिए अशोग सिना साथ आप से सवाल दरसल बेसिक सवाल आप से ये है कि कोई भी नया प्रपोजल हो प्रधान मंत्री जो ऐसे पहले कहते थे 370 पर कम से कम चर्चा तो होनी चाहिए कितना नुकसान पहुंचा है वहाँ नागरीक जो है जो नागरीक नहीं है सालों से रहते हैं लेकिन वो नागरीक नहीं है ऐसे में चर्चा तो होनी चाहिए ऐसे में one nation one election है इस पर भी चर्चा होनी चाहिए चर्चा से पहले भाग कर आ जाना और उस पर कोई जवाब नहीं देना अपनी राय नहीं रखना देश में कोई नीती बनने जा रही है ये बहुत बड़ी गलत बात है लेकिन आप से मैं ये स अब हुमें कर सकते हैं तो फिर स्थानी मुद्धे तो कहीं पीछे रहे जाएंगे उन पर कौन बोर वर्माएगा विपक्स का मजबूत होना जरूरी है तो क्यों नहीं आप ने सारी पाज़ों को जबाब ले जवाब ले जिए अशोक सिना जी जड़ा मिश्रा जी को सब्सक्राइब करना चाहिए जी जी आप वोरिया चुक्तिना जी मां यह कह रहा हूं कि यह प्रधान मंतरी ने बैठक कई विश्यों पर बुलाई थी इसमें एक विशा यह भी था और उन्होंने कह दिया सरकार का विशा नहीं है यह जनता का देश का विशा है यह देश के सब्सक्राइब करना चाहिए चर्चा के लिए आपको बुलाया है सरदल यह बैटक बुलाई है बहुसी पार्टियां पहुंची है तो आपको आपने निहित सवार्थों के तहद रुखना नहीं चाहिए था चर्चा में पहुंचना चाहिए था टीमसी के दिली पाठक जी भी बैठें सर आपकी पार्टी भी नहीं पाउंची सरदल यह बैठक थी अगर देश में कोई बड़ी निती बनने जा रही है उसमें आपका हा या ना में सहीयोक तो होना चाहिए था मैंने कुल्दीम जी मैंने प्रस्ट कुल्दीम जी मैंने आपका प्रशन समझ लिया मुझे जवाब नहीं दे दे और मैं चाहूंगा कि हमारे भाई मैंने इतने गभीतार से बातों को सुना है यह सुने जिवाज बोल रहा हूं जी बहुत बड़ा इसू यह है कि बड़ा च सब्सक्राइब जाएंगे चार लक्षन निपड़ जाएंगे इतने में अब आरती किसी करना नहीं है नव यह बेरोजगां टैलता रहेगा अरे इसके लिया बगाजा सुएद पत्र लाला के विश्वास मिलने के की जानी चाहिए थी इसका इन नया सिपूपा चोड़ी क्य सब्सक्राइब करना चाहिते हैं हमारे देश के 44 जवान सही हो गए आज तस उसके क्या होगा उसका कोई पता नहीं बियार में बच्चे मर रहे हैं उनका उनका देख मात कोई एक बिट नहीं प्राद गया यह क्याना है सबूपा आप जनता को कहां से कहां नहीं चाहते हैं आप चाहिए रहे हैं कि अंपी से लेके बठाने तक ज़्याव एक साथ हो तो सारी वेकेंजियों के लिए बुर कर देते हैं तो आप यह बताईए कि आप क्यों नहीं इनको कंविंस कर पा रहे हैं कि मोडल कोड अफ कंड़क्ट लगता है हर कुछ महीने के बाद किसी राज में आपने बताया कि 2004 के जनरल एलेक्शन थे तो 45,000 करोड खर्च हुआ था 2019 आते आते कई हजारो करोड रुपया यह हो गया और उसके बाद जो पूरा जो सेंटरल स्टाफ है या पूरा जो सरकारी करमच्यारियों का अमला है वो लग जाता है शिक्षा में व्यवधान आत क्यों नहीं आप कन्विंस कर पा रहे हैं तब उस समय चुनाव आयोग में प्रपोजल रखा था उनके समक्षे कि इस देश में यदि प्रांतों के वो केमरे के चुनाव योड़ी एक साथ होते हैं तो देश को लाव होगा उसके बाद कितिरी सारी सरकारे आई हमारी सरकारे भी आई हमने पिछली सरकार जो बोधी व और पॉपन इंद्रा कांदी उस समय बैठी तो यह बात यह बाद यह बेवारी सी बात है कि भारत जंसा पार्टी कि इसे एजेंडे के तू कर रही है दूसरी बात इसे चुनाओं ने यह बात दिखा दी कि जो काम करता है वह जीता है आप देखिए वीजेदी कैसे जीत गई हागे हैक każda तो पो यह कि जीता है फेस चीजता है और द्री हो जिस सासरे चीज़ाना है है रही बात प्रपोजर की घार हृँ एजमाना मंद्दर का ते कि अ कि लिए वह बांटाने का पूरा के ते कई कम अदेखिए जन शौकरित प्रपोजल आपका पूरा हो गया और इसके लिए बनाई लिएस इनका यह पुरेस सहाब का अपका निया प्रपोजल आगया जी जी मिश्चा साब का सवाल यह है इस से पहले आपने राम अंदिर का शीगूफा रखा वो अभी आप पूरा नी कर पाए तिन सो सतर के आपने बात की उत पे चर्चा अभी मेरे उपर नाराज प्रपोजल ओलिए प्रफेस्टल लेंगवेज नहीं तो हमें आतंक वादी और मूर्ख घोसित कर देए अगर नाम धंड विद्वाल लो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है नहीं लोजिकल जवाब भी जवाब के लिए अभी तक कैसी से वाब करते हैं तो कि कसरारों कारण प्रजेक्ट जो रुकते हैं वह नहीं रुकेंगे जो केंद्र की पूरी की पूरी मशनरी को बारबरे साफ आप महां भुपार हैं आपने बोला हम आसे सवार पूर्जेते हैं सब बता दीजिए कितना खर्चा कराने पर और भारत की इकोनामी कितने फोर्च रुडो कर जाएगी वह खर्चा बता के पूजे यहीं बता दीजिए मैं कितना बना इकोनामिक कौन्ट्रिवूशन हो जाएगा भी कितना हो जाएगा यह सवाल आपका जैनुएन है यह सावल गुर्येट का घुर्चा जो कर जिए जिए मिश्राइगा बतादीजी घुरे सवाल यह है आपका कि वाकिए अगर आपने ऐसा कुछ सोच लिया है ऐसी कोई प्लानिंग कर ली है इसके पीछे आधार क्या है आप कहते हैं यह आधार सोड़ा किनवा दीजिए आपका कितना पैसा बच जाएगा और कितनी रेट से एकॉनमी जो है ग्रो करने लगी कितना फाइदा होगा देश का जड़ा यह बताईए बताईए कितने नहीं जवाब आ जाएंगी कि वो सिर्मंत्रियों के सबसीडी पर उड़ जाएगा जवाब आने दीजिए अब कि squad careerяти जो एक अनुमान कम से कम इससे 880 8 tells is वह बचे गा दूसरी बात जो है कि जो केंद्रकी योज्डिरा उना विजन मांड़ा वह विजने रु्खेगएगा इस empath जिसे के सकता है बोने दो से दो प्रतिशत जो जहें जीडी पी उसको भी प्रवाव पड़े था उसको लाब मिले था भारत इतना वरी प्रेस्ट रही है कि सब्सक्राइब कर दें ने जाना तो आपकी पार्टी ने पांच साल में कितना खर्च किया है किसी पार्टी को किसी पार्टी को आप निशाना नहीं बनाई यहाँ इससे जाना वन एलेक्शन सारे नेता लोग अपने खर्टे मंत्री बचाने वन एलेक्शन पर फोकस रखिए इस पर जनता क्या चाहती है कि जनता क्या इसे सारे पॉलिजिशन के उसमें ले रही चोड़ दें सारे पॉलिजिशन पेंसल लेना चोड़ दें ताइकर से चलना शुरू करिए देखे कितनी बचा चाहिए मिश्रा जी मिश्रा जी मिश्रा जी एके सिंग सहब अब आप से जाना चाहेंगे सबसे थोड़ी ठोडी बात हो गईिए यह आप बता हाई यह कै़ा भारत में मटिया मेट हो सकती है अगर इस तरीके से ये पॉलिसी लागू कर दी जाए अगर पूरी तब्दीली कर दी जाए वन इलेक्शन हो जाए तो आप कहीं बचेंगे देखिए जो मटिया मेट वाली बात है वो तो हमारी पार्टी कभी होगी नहीं रिजन यह है कि हमारी पार्टी बेसिक मुद्दों पे काम करती है स्वास्त पे इस इक्षा पे आप जैसे बिहार में देख रहे हो यह बिहार में जो हो रहा बच्चे मर रहे हैं उसमें तो भाजपा भी सामी है बाद आपकी वो संजीदा मुद्दा है उस पे चर्चा अलग स से बनती है घंटे की दो घंटे की डिबेट उस पर बनती है आप यह बताईए हमारी पार्टी बिलोद इसलिए कर रही है क्योंकि में चीज क्या है आप पीछे चले जाए तो इसका बेसिक उद्देश बिजेपी क्या है वो देखिए पूरे पांच साल में मोदी ने हर अलग होंगे तो बार बार मुझे जाना पड़ेगा क्योंकि आज जो मोदी की जीत हुई है असल मोध की बीजेपी की नहीं है पार्टी की नहीं है आप उनके नाम से जीत हो रही है तो उनको जाकर परचार करना पड़ता है तो पूरे अगर अगर जो अलग-अलग लेक्सं क्या था ता हवाब यह मुद्ञ उठाइब अगर यह उठाते तो पहले उठाते जैसा कि अभी हमारे पैनलिस्त बोल रहे थे यह मुद्ञ तब नहीं उठाया ना तो अपने इन्हों पूरा देशी डाइवर्सिटी में है साउथ में जाए तलग कल्चर है नार्थ में आई तलग कल्चर है पूर्वी में जाए तलग कल्चर है तो जो उनके स्टेट के अपने मुद्दे होते हैं वह स्टेट के समय वह बखू भी उठा सकते हैं मैं बताऊं उत्तर प्रदेश की करते हैं पयार आप उसको फ्रह्श्चा चार को अगर उठाते ऑगर हुझायाइ वह लाज़ के च्महीना जाकर यह कहते हैं राज मुद्ध जटके में सारे सारे जो जनुवीन मुद्ध होते हैं वो खतम कर दिये जाते हैं तो देखते रहे उसमें भी तो बहुत नुक्सान पहुंचता है देश कोई बड़ी पॉलिसी नहीं बन पाती किसी पॉलिसी पर कोई एग्रिमेंट नहीं हो पाता मैं एक चीज यहां और लग दूँ कि जब भारत सुतंत हुआ था तो लगबर 10-15 सालों तक आलमोस सेलेक्षन साथ साथ हुए उसमें क्यों हुए और क्यों दिक्कत नहीं हुई उसमें के निताओं के मोराल बहुत हाई थे उनकी इंटीग्रिटी बहुत हाई थी लोगों को व यूपी में आ जाई है तो भी बदले की राजनीती है जहां पर आदमी की नियती खराब है ऐसे में वन इलेक्षन वन नेशन का जो कांसेप्ट है वह इसको डिस्ट्वाइब करेगा और लोगतन को खतम कर देगा हमारे हधिकार खतम कर देंगे एक चीज मैं आड़ करूंग नेताओं में वह खतम है जब तक पूरा देश 100% सिक्षित नहों जाए स्वास्विजए अपनी नहों जाएं तो नेतिक मुल्यों से क्या परक पढ़ता है जिसके नेतिक मुल्य का आप आपके पहले हैं उससे उससे नैतिक मुल्यों का हास उनका भी हुआ है जिसके अध्याक्ष हर किसी को करत बोलते हैं पहले और फिर उससे घंज़ाइब जाके माफी माउते हैं चाहे वो कंग्रेस का निता हो यदि जिस इवाज करवा ले हैं ठीक है मुद्धे पर मुद्धे पर ठीक है मैं बता रहा हूँ अभी हमारे बीजेपी के मित्र ने बोला था उसी रहारा है अच्छा दो दो पर मिश्रा साब क्योंकि सवाल उन्होंने किया है जवाब इनकी देनी की बारी है उन्रे साब बात रखी अपनी इन्होंने ये कहा कि इस तरीके से सिस्ट्टम लागू करते हैं पांच-पांच साल के लिए लोग खुले हाथ से बरस्ता चारी करेंगे आपको लगता नहीं कि पांच साल के लिए जिसके पास पावर होगी ना सिर्फ सेंटर में स्टेट में और पिर लोकल बॉडिज में जनता की कौन सुनवाई करेगा ने अनर्की आएगी के ने आएग पास जवाब नहीं है आजब सही है आप आज आएए मेरे साथ चलिए ग्रेटन आप्राइब कर रहे हैं अधिक्ता के पैरा मीटर पर यह होगा संविधान में और सुरू से ही यह प्रोवीजन है हर अधिक्त की अपनी आइडेंटिटि है एक साथ एक्षान होगा तो success की अभी लोड़े बोला कि यह जनता के लिे है तो यह जनता तो इस Peter की लिए कर है रही बात जो आप घपलों की कर रहा है और रखना सर काला धन ले आईए पचातर हजार रुपए करोड रुपए की जो है कमी नहीं रहेगी रहार मंत्री मोदी जी सवालाग करोड रुपए को चुनावी भासड में बियार में दे देता है इलेक्शन कमिशन से खर्चा बच जो पैसे बचाने वाली बात कर रहे हैं हम आपको सरकारी आंकरे बता दें कि यहां जो डीपी आर बनते हैं अगर सो रुपए खर्चा होता है तो तीन सो रुपए एक बनता है तो जो दो सो रुपए के डीपी आर बनता है वो खर्चे कहा जाते हैं और दूसरी बात अगर खर्चे ही बचाने हैं तो जो चुनाव आएगा है यह क्यों नहीं बनाता कि जो हमारा परचार परसार होगा वो हमारे मंद से होगा, आप से होगा ही नहीं, आप क्यों 70-70 लाख रुपे खड़ा है, चली अशोगी आप से सवाल है, अशोगी सवाल आप से ये है कि वन नेशन वन इलेक्शन को यहां जितने पैनलिस्ट मैठें, ज्यादा तर की राई ये है कि आप वो आइस्क्रीम करना चाहते हैं, जी अशोगी, ये इस इनकी भाषा का सिर्भी मेटाफर हो सकता है, मगर मैं ये समझता हूँ, कि इसमें देश ही च्छिपा हुआ है, हमके ही नहीं बचेंगे, आप समझ ने दीजे, और इसके तक निसार गुल्रेजी, गुल्रेजी, आप समझ ने दीजे, इसमें दीजे, आप किस प्रणार से जी चाहते हैं, ये जो नहीं चाहते, जो नहीं चाहते, कि एक देश और एक एलेक्शन हो, वा इसको ताफी का रोग दे रहे हैं, मगर मैं बता दुआ से, कि इस ज्योस्था से, आप मीडिया को मैं भी आवान करता हूँ, कि वो ग्राउ आप की तरकार हैं, आप आरेजस के सारे मिम्बरों को बोलिए, सारे लेक्शन करके लिए हैं, किस दिन आप लग देवा करें हैं, अब ये बात तो आपको माननी पड़ेगी, जनता ही जिताती है एलेक्शन, और चाहे पांच साल में एक बार हो, हर जज़े के एलेक्शन, य मैं इनी की बात बता रहा हूँ, बैइ बीजेपी को क्या उपज़ेक्शन है, जनता ने आपको जिदा दिया, तो आप क्यों मुद्दा उठाए, सर आप तो शार्षन में हो ना, तो आप क्यों कर जिसको प्राबलम हो अगर विपक्ष को प्राबलम हो तो ये मुद्दा आप तो वन इलेक्शन हो या सो इलेक्शन हो हर इलेक्शन आप जीत रहे हो बहुत अची चीजे बताईए चलिए ठीक है मिश्चा साथ मिश्चा साथ इलेक्शन हो जीत रहे हो